नमस्कार। भगवान शिव हमें लाइफ में क्या सिखाते हैं? भगवान शिव आदि अनंत, इनको योगी भी कहा जाता है। सबसे शांत देवता, इस सृष्टि का संहार करने वाले भगवान शिव हमें क्या सिखाते हैं? भगवान शिव हमें क्या शिक्षा देते हैं? भगवान शिव हमें क्या कहते हैं कि कैसे आपको लाइफ में जीना चाहिए? भगवान शिव कहते हैं कि जिम्मेदारी लेना सीखे, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखे। शिव पुराण में एक घटना आती है, जब देवता और असुर के बीच में खूब लड़ाई होती है, तो देवता और असुर दोनों भगवान ब्रह्मा के पास में जाते हैं, हे प्रभु हमारी ये लड़ाई शांत करा दो, हम कब तक लड़ते रहेंगे। तो ब्रह्मा जी के पास में भी कोई उपाय नहीं सोचता है। फिर असुर और देवता भगवान विष्णु के पास में जाते हैं, भगवान विष्णु से भी यही कहते हैं कि हे प्रभु हमारी ये लड़ाई शांत करो, हम कब तक लड़ते रहेंगे। वो भी कोई उपाय नहीं सुझा पाए। लास्ट में, अंत में देवता और दानव भगवान शिव के पास में जाते हैं। भगवान शिव से कहते हैं कि हे प्रभु हमारी ये लड़ाई का अंत कराओ, हम कब तक लड़ते रहेंगे। भगवान शिव कहते हैं कि बहुत ही अच्छी बात है, तुम दोनों आपस में संधि कर लो और ये लड़ाई करना बंद करो, आखिर कब तक तुम लड़ते रहोगे। तो भगवान शिव उनको एक सुझाव देते हैं, कहते हैं कि समुद्र मंथन करो, समुद्र मंथन में जो भी चीजें निकले दोनों आधी आधी बांट लेना, आधी असुर बांट लेना, आधी देवता बांट लेना। जब आप दोनों आधी आधी बांट लोगे, इस सृष्टि से जो चीजें निकलेगी तब तुम्हारे बीच में कोई द्वंद्व नहीं रहेगा, कोई ईर्ष्या नहीं रहेगी और कोई लड़ाई नहीं रहेगी। भगवान शिव की बात दानव और देवता मान लेते और समुद्र मंथन करते। जब अच्छी अच्छी चीजें निकलती है तो देवता और दानव बांट लेते हैं, लेकिन जब खराब चीज निकलती है, जब समुद्र मंथन से हलाहल विष निकलता है, तब भगवान ब्रह्मा, स्वयं भगवान विष्णु, देवता, दानव सब अचंभित हो जाते हैं कि अब इसका क्या करें, इसको देवता और दानव दोनों कैसे आधा आधा बांटे। तो भगवान शिव उस वक्त जिम्मेदारी लेते हैं। ध्यान रखना, हर कार्य में जिम्मेदारी लेना सीखना। भगवान शिव उस वक्त जिम्मेदारी लेते हैं कि मैंने तुमको कहा था कि समुद्र मंथन करो और आदि आदि चीजें लेना, लेकिन इस समुद्र मंथन से हलाहल विष निकला है तो मेरी जिम्मेदारी है, मैं रिस्पॉन्सिबल पर्सन हूं, इस हलाहल विष को मैं धारण करता हूं। और भगवान शिव क्या करते हैं, उस हलाहल विष को अपने कंठ में धारण कर लेते हैं और नीलकंठ कहलाते हैं।
तो इस घटना से अपन को क्या सीख मिलती कि जीवन में जिम्मेदारी लेना सीखे, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखे। आपने कोई कार्य स्टार्ट किया, जब वो कार्य अच्छा चल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, जब मुश्किल आई तो आप जिम्मेदारी से भागोगे नहीं, जिम्मेदारी से मत भागना। सफलता भी मिलेगी, असफलता भी मिलेगी। सफलता में भी जिम्मेदारी लेना और असफलता में भी जिम्मेदारी लेना। बहुत से लोग क्या करते हैं, सफलता में आगे आ जाते हैं, हाँ यार इसका ये कार्य मैंने किया था, सब सफलता का श्रेय लेने की कोशिश करते हैं, असफलता का श्रेय लेना कोई कोशिश नहीं करता। जब मुसीबत आती है तो सब पीछे भाग जाते हैं। तो मुसीबत में अपनी जिम्मेदारी लेना सीखे और उस जिम्मेदारी से काम करो और मुसीबत को दूर करें। भगवान शिव कहते हैं कि अगर आप सच्चे लगन से कार्य करते हो ना तो कोई भी मुश्किल कार्य आपको रोक नहीं सकती। ध्यान रखना। शिव पुराण में ऐसी एक घटना आती है जब भगवान शिव अपनी ध्यान मुद्रा में लगे हुए होते हैं। देवता को चिंता लगती है कि यार भगवान शिव इतनी भक्ति कर रहे हैं, इतनी ध्यान कर रहे हैं, क्या पता शिव क्या कर लेंगे। तो देवता के मन में कपट आता है, इंद्र के मन में कपट आता है, वो कामदेव को भेजता है शिव जी के यहां कि भगवान शिव का ध्यान भंग करना। कामदेव और उनकी पत्नी रति दोनों को भेजता है इंद्र। भगवान शिव अपने ध्यान में मग्न होते हैं, खूब प्रयास करता है कामदेव भगवान शिव का ध्यान भंग करने के लिए, लेकिन नहीं हो पाता। अंत में जब कामदेव अपना सारा प्रयास कर लेता और फिर भी नहीं करने पाता है, तब कामदेव बाण चलाता है भगवान शिव के ऊपर। भगवान शिव का त्रिनेत्र खुलता है और कामदेव को भस्म कर देता है और फिर वापस अपने ध्यान में लीन हो जाता है। तो भगवान शिव इस घटना से अपन को क्या सीख देते हैं कि काम कोई सा भी हो, हजारों मुश्किल आएगी, लेकिन अपने लक्ष्य भटकना मत, अपने लक्ष्य से भटकना मत। मुश्किल आए तो उस मुश्किलों को दूर करें, उन मुश्किलों की बातों को पार करें, लेकिन जो आपने लक्ष्य तय किया है उस लक्ष्य के प्रति बढ़ते रहे। हजारों मुश्किल आएगी, भगवान शिव के रास्ते में मुश्किलें आई, जब भगवान के रास्ते में मुश्किलें आ सकती है तो आप क्या चीज हो, आप तो इंसान हो, आपके जीवन में तो हजारों मुश्किलें आएगी। उन मुश्किलों को पार करके जो आपने लक्ष्य तय किया उस लक्ष्य के प्रति आपको आगे बढ़ना होगा। सबको साथ लेकर चलना। भगवान शिव हमें क्या कहते हैं कि जीवन में हमेशा सबको साथ लेकर चलना, कभी अकेला मत चलना। जो इंसान अकेला चलता है ना वो ज्यादा सक्सेस नहीं होता, जो सबको साथ लेकर चलता है ना बहुत आगे तक पहुंचता है। सबकी सोचना, अपना अकेला का स्वार्थ मत सोचना। ध्यान रखना, दानव असुरों के आराध्य देव कौन है? भगवान शिव। असुर सिर्फ भगवान शिव को क्यों पूछते हैं? क्योंकि भगवान शिव किसी के साथ छल कपट नहीं करते।
भगवान शिव असुर और दानव को दोनों को बराबर रूप में देखते हैं। भगवान शिव असुरों को न तो ब्रह्मा पे विश्वास है और न भगवान विष्णु पर विश्वास है। क्यों? क्योंकि ब्रह्मा और भगवान विष्णु तो असुरों के साथ में छल कपट करते हैं, लेकिन भगवान शिव किसी के साथ में छल कपट नहीं करते। वो सबको बराबर रखते हैं और सबको साथ लेके चलते हैं। तो जीवन में एक बात ध्यान रखना कि सबको साथ लेके चलना, किसी के साथ पक्षपात मत करना, किसी के साथ भेदभाव मत करना, तभी आप जीवन में आगे बढ़ पाओगे, तभी आप जीवन में कुछ कर पाओगे। जब आप अपना स्वार्थ देखोगे ना, आप अपने अकेलों को जब आगे बढ़ाने की कोशिश करोगे ना, तो लोग आपकी टांग खींचेंगे, ध्यान रखना। इसलिए जब भी जीवन में आगे बढ़ना, टीम वर्क से आप आगे बढ़ पाओगे, कभी अकेले होकर आगे नहीं बढ़ पाओगे। भगवान शिव कहते हैं कि मेहनत करते रहो, मेहनत करने वालों को फल अवश्य मिलेगा। शिव पुराण में एक घटना है, वृकासुर नाम का राक्षस भगवान शिव की खूब पूजा करता है, खूब तपस्या करता है। तो देवता परेशान हो जाते हैं। देवता सोचते हैं कि यार वृकासुर भगवान शिव से कोई ऐसा वरदान मांग कर लेगा और हमारे स्वर्ग पर कब्जा कर लेगा। तो देवता नारद मुनि को भगवान शिव के पास में भेजते हैं। नारद मुनि जाते हैं और भगवान शिव को कहते हैं कि हे प्रभु, वृकासुर आपकी खूब तपस्या कर रहा है, उसे कोई ऐसा वरदान मत देना, क्योंकि जब आप उसे कोई वरदान दे दोगे तो वह उस वरदान का दुरुपयोग करेगा और देवताओं पर आक्रमण करेगा। तो भगवान शिव क्या कहते हैं नारद मुनि को कि हे नारद मुनि, वृकासुर मेहनत कर रहा है और उस मेहनत कर रहा है तो उस मेहनत का फल उसे अवश्य मिलेगा। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि वो उस वरदान का दुरुपयोग करेगा या सदुपयोग करेगा। भगवान शिव कहते हैं कि वो मेहनत करता है जिसको मैं फल देता हूं। वृकासुर मेहनत कर रहा है, रात दिन एक कर रहा है, उसे वरदान अवश्य मिलेगा। हाँ, लेकिन जब वो वरदान का सदुपयोग करेगा तो उसके लिए अच्छा होगा और दुरुपयोग करेगा तो उसके लिए बुरा होगा। तो भगवान शिव हमें सिखाते हैं कि मेहनत करते रहें, जो मेहनत करता है उसे फल अवश्य मिलता है। इसलिए ध्यान रखना, जीवन में हमेशा मेहनत करते रहना। गृहस्थ जीवन में तालमेल कैसे बैठा है भगवान शिव से सीखिए। भगवान शिव एक योगी होते हैं, फिर भी गृहस्थ जीवन जीते हैं। भगवान शिव अपनी पत्नी को बराबर सम्मान देते हैं, अपने बराबर उनको बैठाते हैं। और भगवान शिव इस सृष्टि में अकेले देवता हैं जो अर्धनारीश्वर कहलाते हैं। तो पत्नी को सम्मान देना भगवान शिव से सीखिए। अपने बच्चों में कोई भेद नहीं करना भगवान शिव से सीखिए। जब कार्तिक के और भगवान गणेश के बीच में प्रतिस्पर्धा होती है, जब शादी के लिए उनको भगवान शिव कहते हैं कि जो ये इस सृष्टि का चक्कर लगाएगा उसकी सबसे पहले शादी होगी, तो भगवान गणेश भगवान शिव और माता पार्वती के चक्कर लगा देते हैं और वो प्रतिज्ञा पूरी कर लेते हैं और कार्तिकेय पूरी सृष्टि के चक्कर लगाने जाते हैं। तब भगवान शिव श्री गणेश को विजेता घोषित कर देते हैं। तो कार्तिकेय नाराज हो जाते हैं तो भगवान उनको भी मनाते हैं। तो ग्रस्त जीवन को कैसे जिया जाए भगवान शिव से सीखिए। कैसे अपने बच्चों को रखना है, कैसे अपने पत्नी के साथ में बिहेवियर करना है, यह भगवान शिव से सीखिए। तो भगवान शिव की ये बातें हमें जीवन में जीना सिखाती है, हमें जीवन को कैसे जीना ये सिखाती है, हमें जीवन में कैसे आगे बढ़ना ये सिखाती है, हमें जीवन में कैसे ग्रस्त जीवन योगी रहते हुए भी कैसे ग्रस्त जीवन जीना भगवान शिव हमें सिखाते हैं। तो भगवान शिव से हमें यही शिक्षा मिलती है कि जीवन को कैसे जिया जाए।